और यहाँ पे आप देख सकते हो ये जो आपको जो रिमोट इनकी तरफ से मिलेगा, ये डायरेक्ट अगर डिज्नी हॉटस्टार ओपन करना है वो कर लो, नेटफ्लिक्स नेटफ्लिक्स कर लो, यूट्यूब करना है यूट्यूब कर लो, वूट करना है वूट कर लो, ये आपको एक बेसिकली मिलता है। यहाँ पे आपका जो है ये माइक का सेटअप है। मान लो कि अगर आप यहाँ पे इसे क्लिक करते हो तो ये वॉइस कंट्रोल वाला जो टोटली आपका जो रिमोट।
वो नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत करते हैं आज के इस वीडियो में। और इस वीडियो में हम जो है इन्फॉर्मेशन देने वाले हैं jio airfiber के बारे में। तो देखिए मैंने जो है jio airfiber जो है लगवाया है। तो ये एक आउटडोर यूनिट जो आपको दिख रहा है मेरे पीछे, जो ये ऊपर में दिख रहा है, तो इसको लेकर के बहुत सारे कन्फ्यूज़न, बहुत सारे रूमर्स कह ले, लोगों को इसके बारे में प्रॉपर इन्फॉर्मेशन नहीं है। इवन दो कंपनी भी जो टर्म्स एंड कंडीशन बना रखी है वो क्लियर मेंशन करके नहीं दे रखी है। और जब आप इसको लगवा लेते हैं तब बाद में आप जो है बहुत लोग कह रहे होते हैं कि मैं तो फंस गया, मेरे को इसका कुछ नीड नहीं लग रहा है, इससे बढ़िया तो मेरा जियो फाइबर ही था, केवल जो ऑप्टिक फाइबर जो लगता है तो वो बेटर था। तो अभी देखिए दोनों में बेटर कौन सा है ये भी मैं बताने वाला हूँ। और ये मैं लगवाया हूँ तो मेरी एक्सपीरियंस क्या है, ये आ, मेरा पहला दिन है, ये इम्प्लीमेंट होने के बाद जो है अभी 24 घंटे से कंप्लीट होने वाले हैं। और जो स्पीड वगैरह है वो कैसा है, ये इन सारी चीज़ों के ऊपर मैं बात करने वाला हूँ। और मैं पहले से जो है एयरटेल फाइबर यूज़ कर रहा था, क्योंकि मेरे यहाँ जो है जियो फाइबर नहीं था, that's why मैंने जो है jio airfiber को ऑप्ट किया। और यहाँ पे मेरे को एक साल वाला प्लान जो है मैंने लिया है, ठीक है। और थर्टी एम बी पी एस का मैंने प्लान लिया है। आप अगर चाहो तो छः महीने का भी प्लान ऑप्ट कर सकते हो, बट छः महीने के प्लान पे आपको ये जो इंस्टॉलेशन करने आते हैं, ये जो मैं वीडियो आपको साइड में दिखा रहा हूँ, ये जो इंस्टॉलेशन करने आते हैं इस पर आपसे एक हज़ार रुपये जो है चार्ज कर लिए जाते हैं। लेकिन अगर आप जो है एक साल वाला प्लान लेते हैं, अभी क्या होता है आपको मालूम है कि आपको सबसे पहले इंटरेस्ट रेज करना होता है। अगर आपने इंटरेस्ट रेज किया तो वो उधर से एक एग्जीक्यूटिव कॉल करेंगे, बोलेंगे कि सर आपको कनेक्शन चाहिए तो आप जो है अभी रजिस्टर कर लो, एक हज़ार रुपये पेमेंट कर लो। एक हज़ार जब आप पेमेंट कर लेते हो तो एट द टाइम ऑफ एक जो है वेरिफिकेशन करने आते हैं, या तो इंस्टॉलेशन के टाइम पे आप जो है रजिस्टर करवा लो और उस टाइम वन टाइम पेमेंट कर दो, या फिर जो है आपके एक एग्जीक्यूटिव आएंगे वेरिफिकेशन, स्पॉट वेरिफिकेशन पे कि कहाँ पे लगाना है, किस घर में लगाना है। तो यहाँ पे आकर के वो मैप लोकेशन से पूरा आपका सारा कुछ करते हैं, आपका फ़ोटो वगैरह, आधार वगैरह स्कैन करते हैं, एंड then फिर आपसे पूछते हैं कि सर आप कौन सा जो प्लान है वो चूज़ करना चाहते हो, वन ईयर वाला या सिक्स मंथ वाला। ज़्यादातर लोग ट्रायल बेसिस पे सिक्स मंथ वाला लेते हैं, तो उसमें आपको इंस्टॉलेशन का खर्च एक हज़ार भाग जाता है। मैंने वन ईयर वाला लिया है और इसमें एक और ऑप्शन आता है ईएमआई के साथ पेमेंट करने का, यानी कि ईजी ईएमआई पेमेंट भी आप बना सकते हो। जो आपका साढ़े आठ हज़ार रुपये समथिंग जो बनता है उसको आप ईएमआई में कन्वर्ट कर लोगे, और 599 प्लस जो जीएसटी प्लान है वो सात सौ सात रुपये आपके टोटल जो है बन करके आते हैं मंथ के, ठीक है। और है तो बेसिकली ये पोस्टपेड प्लान ही, क्योंकि इसका बिलिंग साइकिल आपको जो है दिखेगा जब आप ऐप इंस्टॉल करोगे तो। और ये है कि आपको ये रेंटल प्लान आपको पहले ही ऑप्ट कर लेना है, पहले ही एडवांस में आपको पेमेंट कर देना है। अब बीच में सोचोगे कि कनेक्शन छोड़ दे, हमको नहीं चलाना है, रिफंड मिल जाए, तो ऐसा नहीं है।
आपको रहना ही पड़ेगा एक साल तक या छः महीने तक। हाँ, एक साल के बाद या छः महीने के बाद आप प्लान चाहो तो चेंज कर सकते हो, एक दिन का भी रिचार्ज करवा सकते हो। तो ऐसा इसमें ऑप्शंस वगैरह जो है बाद में भी ऐड ऑन किया जाएगा और अभी फ़िलहाल ऑप्शन चल भी रहा है। जब ये लॉन्च हुआ था तो बहुत सारे इसमें जो है प्रॉब्लम्स थे, कस्टमर के रिव्यूज़ उतने सही नहीं थे और जो आप चार महीने पाँच महीने पहले की जो वीडियोस अगर आप यूट्यूब पे देख रहे होगे तो वहाँ पे क्लियर इन्फॉर्मेशन नहीं है। कमेंट बॉक्स में कुछ लोग झगड़ा कर रहे हैं, कुछ लोग कह रहे हैं कि बेकार है मत लगवाओ, ये इससे बढ़िया है कि तुम वायर वाला ही लगवा लो। ये आपको डायरेक्ट टावर से कनेक्टेड होता है, आपका जो नियरेस्ट टावर जिस भी मतलब लोकेशन में लोकेटेड होगा, वो नॉर्थ ईस्ट वेस्ट साउथ जिधर भी होगा उस साइड में इसको जो रोटेट करके लगा दिया जाएगा। मेरे इस बॉक्स के ठीक आउटडोर यूनिट के ठीक सामने टावर है, वो मैं आपको वीडियो में दिखा दे रहा हूँ। तो वहाँ से ये डायरेक्ट कनेक्टेड है और काफ़ी अच्छी स्पीड, थर्टी एम बी की स्पीड है, अच्छी स्पीड है। इसके साथ जो है हमें चौदह ओ टी टी के सब्सक्रिप्शंस मिल रहे हैं, चौदह या बारह समथिंग जो भी है ओ टी टी के सब्सक्रिप्शन, जिसमें कि यूजफुल यूजफुल सब्सक्रिप्शंस आपके हैं सोनी लिव प्राइम, उसके बाद डिज्नी हॉटस्टार एंड आपका जी फाइव, ठीक है, और डिस्कवरी प्लस भी मिलता है आपको, और इसके साथ और भी अल्ट बालाजी वगैरह वगैरह जो कि आप टीवी पे देख सकते हो। दूसरी चीज़, अगर आपको फ़ोन पे ये हॉटस्टार प्राइम और जो भी आप मान लो इससे ऊपर के प्लान में जाते हो, नेटफ्लिक्स वगैरह जो भी चलाना है, पहले आपका लॉगिन होगा टीवी के ऊपर, ठीक है, मतलब जो सेटअप बॉक्स इसके साथ दिया जा रहा है, एक सेटअप बॉक्स भी आपको दिया जा रहा है, तो वो लॉगिन करोगे जब आप टीवी पे, उसके बाद आप अपने मोबाइल पे सेम नंबर से जिससे रजिस्टर्ड है आपका jio airfiber, उससे आप लॉगिन करोगे, आपका नेटफ्लिक्स फ़ोन पे भी चलेगा, नेटफ्लिक्स आपका टीवी पे भी चलेगा, ठीक है, या फिर अमेज़न प्राइम जो है आपका मोबाइल पे भी चलेगा, टीवी पे भी चलेगा। पहला लॉगिन लेकिन आपका टीवी पे होना चाहिए। ज़्यादातर केस में यही हो रहा है कि पहला लॉगिन आप अगर टीवी पे नहीं करते हो फिर फ़ोन पे आप चला नहीं सकते हो। रही बात 599 वाले प्लान में क्या जियो सिनेमा का प्रीमियम सब्सक्रिप्शन मिलेगा? जी नहीं, जियो सिनेमा का प्रीमियम सब्सक्रिप्शन सिर्फ 1199 के प्लान पे ही है, जो कि आपका अगर इंक्लूडिंग जीएसटी करोगे तो चौदह सौ पंद्रह रुपये के आसपास बन रहा है, क्योंकि एक्सक्लूडिंग जीएसटी आपको दिख रहा होगा ग्यारह सौ निन्यानवे का प्लान प्लस जीएसटी उसमें एक्सक्लूडिंग है, तो जीएसटी आपको और लगेगा, अट्ठारह परसेंट निकालोगे तो और भी कुछ उसमें सम अमाउंट बढ़ जाते हैं, तो चौदह सौ पंद्रह के आसपास पूरा प्लान आपका बनता है। उसमें आपको बेसिक नेटफ्लिक्स मिलेगा, जिसपे कि आप टीवी पे नेटफ्लिक्स देख सकते हो, लैपटॉप पे और एक मोबाइल पे, सिंगल स्क्रीन ही मिलेगा, ठीक है। उसके बाद आपको अमेजॉन प्राइम मिलेगा, उसका आप चला सकते हो टीवी पे भी, मोबाइल पे भी, लैपटॉप पे भी। और जियो सिनेमा का प्रीमियम सब्सक्रिप्शन ग्यारह सौ निन्यानवे वाले प्लान में मिलेगा, ठीक है। लेकिन उससे नीचे के जितने भी प्लान है, आठ सौ निन्यानवे ले लो, पाँच सौ निन्यानवे ले लो, और जो जीएसटी वगैरह है वो जोड़ लो, वो आप कैलकुलेशन की चीज़ें कैलकुलेट कर लेना, वो सब प्लान लेते हो तो आपको जियो सिनेमा का प्रीमियम सब्सक्रिप्शन नहीं मिलेगा। आठ सौ निन्यानवे वाला अगर लेने का सोच रहे हो ना, तो मैं रिकमेंड करूँगा कि आठ सौ निन्यानवे में जाओगे तो बस स्पीड बढ़ेगी सौ एम बी पी एस की, और सब्सक्रिप्शन में आपको नेटफ्लिक्स तो नहीं मिलने वाला है, शायद से देख लो अमेजोन प्राइम है कि नहीं है देख लो, बट ज़्यादा कुछ खास डिफरेंस नहीं है, और बाकी 599 वाला प्लान मेरे को तो लगा कि बेस्ट है, मैंने ये ऑप्ट करा है। फिर आप इसे अगर लगवाते हो, ठीक है, लगवाने के एक साल तक आप इसको यूज़ कर सकते हो। एडवांस में ही आपसे पेमेंट लिया जाता है, ईएमआई पे भी आप पेमेंट कर सकते हो, ठीक है। क्रेडिट कार्ड के थ्रू जो आप ईएमआई बना लो और उससे कर सकते हो, नहीं तो यूपीआई से करोगे तो वन टाइम पेमेंट आपको साढ़े आठ हज़ार रुपये तक जो है करने पड़ जाएंगे थर्टी एम बी पी एस वाले प्लान में, जो कि मैंने ऑप्ट करा है, ठीक है। मैंने क्रेडिट कार्ड से करा है और ईएमआई का प्लान मैंने चूज़ करा है, इसलिए मैं बता रहा हूँ। और ये ईएमआई का प्लान आप तभी लोगे जब आपके घर पे वो रजिस्ट्रेशन करने आएंगे और पूरा प्लान पूछेंगे कि सर आप एक साल का प्लान लेना चाहते हो या छः मंथ का लेना चाहते हो। अगर आप बोलो कि हम एक साल का लेना चाहते हैं तो उसी टाइम पेमेंट के आपको ऑप्शन पूछ लेना होगा कि भैया मेरे को ईएमआई पे पेमेंट करना है, ठीक है। ये मत बोल देना कि मैं कर दे रहा हूँ, मैं अपने क्रेडिट कार्ड का ईएमआई बना लूँगा, उसका मत बनाना। इनके ऑफिशियल जो पेज इनका जो खुलेगा पेमेंट पेज, वहीं पर ईएमआई का ऑप्शन होगा, उनसे पूछ लेना एग्जीक्यूटिव से, वो आपको हेल्प कर देंगे इस चीज़ में। और वहाँ पर आप ईएमआई बना लेना कि मैं ईजी इंस्टॉलमेंट के साथ जो है मैं पेमेंट करना चाहता हूँ प्लान का, ठीक है। एक साल वाले में आपसे इंस्टॉलेशन वगैरह का कोई चार्ज नहीं लिया जाएगा, बस छः महीने वाले में इंस्टॉलेशन का चार्ज आपसे लिया जाएगा। मेरे घर में सी आर टी टी वी है, बहुत लोगों के मन में ये भी होगा कि अरे मेरा डब्बा टीवी है, क्या ये स्मार्ट हो जाएगा? तो जी हाँ, हो जाएगा। बस आपको क्या करना होगा, H D M I to A V converter का एक कॉर्ड लेना होगा, एक बॉक्स छोटा सा आता है जिसमें कि आपका वो क्या कहूँ रेड वाइट और येलो कलर का जो आता है, थ्री पिन जो आप लगाते हो उसमें कॉर्ड जो लगाते हो, तो वो और उसमें एच डी एम आई जो है आपका वो कनेक्टेड हो जाएगा। वो भी मैं आपको दिखा देता हूँ क्योंकि मेरे पास डब्बा टीवी है, वो अभी स्मार्ट बन चुका है और वॉइस कंट्रोल वाला आपको एक रिमोट मिल जाता है। तो चलिए बाकी इन्फॉर्मेशन मैं आपको टीवी के पास ले जाके बताता हूँ। ये आउटडोर यूनिट है, ये आपका टावर से डायरेक्ट जो सिग्नल लेगा और एक जो वायर जो जा रहा है, ठीक है, वो आपका राउटर में कनेक्टेड रहेगा। तो ये मैं आपको दिखाता हूँ कि अंदर में ये कैसा है।
तो ये जो है एक जो आपको केबल दिख रहा है ये ऊपर से आउटडोर यूनिट से आया है और यहाँ पे आपको डायरेक्टली जो है आकर के इसके पावर सप्लाई में कनेक्ट हो रहा है। अब इसी में क्या है कि दो सिग्नल के वायर इस वाले वायर में जो आउटडोर यूनिट से आया है, दो सिग्नल के वायर और दो पावर के वायर। पावर के वायर बोलूँ तो जो ऊपर आपका यूनिट लगा है, आउटडोर यूनिट लगा है, उसको भी पावर चाहिए होता है। वहाँ पे दो लाइट ब्लिंक कर रही होती है, ठीक है, कुछ इस प्रकार से, तो वो रहता है। इसमें से पावर भी जा रहा होता है और सिग्नल भी वहाँ से रिटर्न आ रहा होता है, जो कि आपका फाइव जी और फोर जी जो सिग्नल रहता है। और ये जो आपका पूरा जो ये वाईफाई का जो राउटर रहेगा, ये आपको जो है ऊपर में वो लोग हैंग कर देते हैं। यहाँ पे मतलब आ, ऐसे ही लटक रखा है, ये मैं खुद से सेटअप कर लूँगा, उन लोगों ने नहीं किया क्योंकि ऊपर वाला जो मेरा पावर प्लग है उसमें लाइट नहीं आ रही थी उस टाइम पे और इन्वर्टर से कनेक्टेड नहीं था, that's why मैंने उसे वहाँ पे नहीं कराया। बाद में मैं इसे हम लोग खुद से कर सकते हैं। तो ये पावर सप्लाई वहाँ जो आपका रोटर चल रहा है, यहाँ यहाँ से दो जो है कनेक्शन निकलेंगे, वहाँ पे जाएंगे, वो सारा उन्हीं का काम रहता है। आप बस कनेक्शन लो और इसको यूज़ करो। तो ये रहा यूनिट। अब मैं आपको सेटअप बॉक्स की ओर लेकर के चलता हूँ कि टीवी का जो यूनिट है वो कैसे चल रहा है। और रेंज अगर पूछोगे तो वो पूरा आपका अगर एक बिल्डिंग होगा, फर्स्ट और सेकेंड फ्लोर होगा, वो कवर कर लेगा, ठीक है।
उसके ऊपर अगर आप जाओगे तो फिर आपको एक्सटेंशन कराना होगा। मान के चलो कि एक एक्स्ट्रा रूटर जो है यहाँ से इसके बैक डोर बैक यूनिट से निकाल करके और लेकर के जाओगे, जहां पर भी आपको रखना होगा वो एक्स्ट्रा यूनिट आपका एक्स्ट्रा खर्च बढ़ाएगा। बाकी ये जो है आपका दो फ्लोर कवर कर लेगा, फर्स्ट ग्राउंड फ्लोर और फर्स्ट फ्लोर, ठीक है, ये कवर कर लेता है। अब चलिए मैं आपको लेके चलता हूँ सेटअप बॉक्स की तरफ। मेरा जो सी I T T V है वो कैसे अभी फिलहाल स्मार्ट बन चुका है। तो ये आप देख सकते हो, ये जियो का जो पूरा प्रॉपर एक सेटअप बॉक्स आता है, इसमें तो थ्री पिन वाला कोई कॉर्ड होता नहीं है। एक आपका H D M I support होता है और उसके बाद वो यू एस बी सपोर्ट एक दिख रहा है, एक पावर का दिख रहा है। तो ये सारे जो है पीछे आपको मिलेंगे। और H D M I port जो निकल रहा है वो देखो, आपको जो है H D M I to A V converter है, ये इससे कनेक्ट होकर के, ये जो आपको मैंने पहले ही बताया रेड वाला है, व्हाइट वाला है और येलो वाला है, ये कनेक्ट होकर के टीवी की ओर जा रहा है और फिर जो है इससे टीवी ऑपरेट हो रहा है। ये बॉक्स आपका स्मार्ट बना देता है आपके डब्बा टीवी को। मेरा तो फिलहाल ये वाला टीवी है, ठीक है। तो ये जो है आपका इस प्रकार से कनेक्ट हो जाएगा। इसका कॉस्टिंग अराउंड तीन सौ रुपये पड़ जाता है, कहीं या कहीं आपको दो सौ अस्सी में भी मिल जाएगा। ऑनलाइन लोगे तो आपको तीन सौ तक, साढ़े तीन सौ तक में ये मिल जाएगा, ठीक है। पाँच पाँच सौ रुपये तक रहते। मैंने फ्लिपकार्ट पे भी चेक करा तो तीन सौ कुछ थे, बट मैंने अपने लोकल मार्केट को ट्राई करा, then H D M I to A V converter मेरे को तीन सौ रुपये के अप्रॉक्स पड़ गया। तो ये रहा। अभी मैं टीवी को ज़रा ऑन करता हूँ एंड then मैं फिर आपको दिखाता हूँ। तो ये आपका बॉक्स ऑन हो गया। तब तक मैं आपको रिमोट की ओर लेके चलता हूँ। इनके, इनका रिमोट कैसा है, यहाँ पे ये थोड़ा सा इस प्रकार से जो है थोड़ा सुंदर सा पैकिंग वैकिंग कर देते हैं।
और यहाँ पे आप देख सकते हो ये जो आपको जो रिमोट इनकी तरफ से मिलेगा, ये डायरेक्ट अगर डिज्नी हॉटस्टार ओपन करना है वो कर लो, नेटफ्लिक्स नेटफ्लिक्स कर लो, यूट्यूब करना है यूट्यूब कर लो, वूट करना है वूट कर लो, ये आपको एक बेसिकली मिलता है। यहाँ पे आपका जो है ये माइक का सेटअप है। मान लो कि अगर आप यहाँ पे इसे क्लिक करते हो तो ये वॉइस कंट्रोल वाला जो टोटली आपका जो है रिमोट रहता है, और फिर आप जो है इसे वॉइस कंट्रोल के थ्रू भी जो कंट्रोल कर सकते हो, बोल सकते हो कि आपको क्या ओपन करना है, लाइक वूट ओपन करना है, यूट्यूब ओपन करना है, बोलोगे ये ओपन कर देगा, ठीक है। तो ये आपका पूरा एक स्मार्ट रिमोट भी कह ले। और इसके साथ जो है आपको टीवी चैनल्स भी मिलते हैं, 550 टीवी चैनल्स मिलते हैं।
तो यहाँ पे जो है आपको यहाँ पे जो चल रहा है पूरा ऐड चल रहा है नेटफ्लिक्स का, जवान देख सकते हो वगैरह वगैरह, ये ऐड आपका चल रहा होता है, इसको आप स्किप कर सकते हो। तो मैंने यहाँ पे स्किप कर दिया है। और ये थोड़ा सा मतलब ऊपर नीचे पुरानी टीवी में ये होता है और सी I T TV में ये प्रॉब्लम्स होते हैं जो आपको लुक झुक लुक झुक जो है यहाँ पे दिखाई देगा स्क्रीन। और अभी देखो यहाँ पे आपको लाइव टीवीज देखने को मिलेंगे, जियो टीवी प्लस देखने को मिलेगा, जियो सिनेमा। तो 599 वाले प्लान में प्रीमियम तो नहीं है बट लोकली देख सकते हो, जियो सावन गाना वाना सुन सकते हो, Discovery plus, Sony Liv, M X player, M X player का सब्सक्रिप्शन इसमें नहीं है, अगर आपके पास होगा तो चला सकते हैं। एंड डिज्नी हॉटस्टार मिलेगा आपको, सोनी लिव मिलेगा, जियो सिनेमा तो ऐसा का ऐसा ही है। तो बाकी अमेजोन प्राइम वगैरह अगर करना है तो इसके लिए ऐप स्टोर भी है इनका, वहां से इंस्टॉल कर सकते हो आप अमेजोन प्राइम लॉगिन वगैरह कर सकते हो। हालांकि यहाँ पे आपको दिख रहा है Netflix, Amazon Prime, YouTube, Zee five, Sony Liv, ये सारे ओ टी टीज़ के आपको दिख रहे हैं। अगर आपके पास सब्सक्रिप्शन होंगे तो आप यूज़ कर सकते हो। मेरे वाले प्लान में 599 नेटफ्लिक्स नहीं है और ये प्राइम नहीं है, बाकी यूट्यूब तो फ्री है, जी फाइव है एंड सोनी लिव है मेरे पास, डिज्नी हॉटस्टार है, ये मिल रहा है, और बाकी जो इनके जो अदर फीचर्स है वो देखने को मिल रहे हैं। देखो सबसे अच्छी खास बात क्या है कि अगर आपके घर में मान लो कि आप डिश एंटीना रख रखे हो, रिचार्ज करवाते हो, तो उसके झंझट से यहाँ पे मुक्त हो जाओगे, इसी में सब कुछ मिलेगा। रही बात कि हज़ार जीबी मिल रहा है, अगर आपके पास बड़ी स्मार्ट टीवी है और दिन भर अगर आप देखते हो, आ, मतलब टीवी, स्मार्ट टीवी देखते हो और ये नेट से ही चल रहा है, कोई छतरी वतरी की जरूरत नहीं है, ये वाईफाई से ही पूरा कनेक्टेड है। और अगर आप चाह रहे हो कि यार मेरे को तो रिचार्ज नहीं कराने का है या फिर एक हज़ार में ये सब कुछ चल पाएगा क्या, एक हज़ार जीबी में, एक हज़ार जीबी में आपका चलेगा तो, लेकिन अगर आप दिन भर में मान लो कि बारह घंटे टीवी देखते हो या आपके यहाँ चलती है, तो ये हज़ार जीबी आपके लिए शायद कम पड़ सकते हैं, क्योंकि इससे बड़ी टीवी होगी, बड़ी स्क्रीन होगी, इंटरनेट कंजम्पशन ज़्यादा होगा, बहुत सारी चीज़ें हैं, ठीक है, वो तो सेकेंडरी मैटर है। यहाँ पे लाइव टीवीज जो है आप देख सकते हो, तो लाइव टीवीज ये आपको बोलते हैं कि अपने केबल ऑपरेटर से कांटेक्ट करें, और इससे बेटर है कि आप जो है डायरेक्टली होम पे आए, यहाँ पे आकर के जियो टीवी प्लस ओपन करें, यहाँ पे आपके जितने भी चैनल्स होंगे वो आपके चलने लगेंगे, ठीक है। तो ये सारे हैं इसमें फीचर्स जो कि काफ़ी बढ़िया फीचर्स है। पोगो है, जितने भी मोस्टली आपके जो मतलब टीवी चैनल्स हैं वो आपको देखने को मिल जाएंगे। 550 टीवी चैनल्स है, रीजनल लैंग्वेज टू आपके लोकल लैंग्वेज, जितने भी लैंग्वेजेस है इसमें मिल जाएंगे, इंग्लिश, हिंदी, बांग्ला, भोजपुरी जो भी है वो सारा आपको इसमें मिल जाता है। एक बंडल जो आपको एक चैनल का पैक जो है यहीं पे डायरेक्टली प्रोवाइड किया जाता है, उसी पैक में, अदर से कोई चार्जेस आपको नहीं लगने वाले हैं। तो ये पूरी प्रॉपर इन्फॉर्मेशन है jio airfiber के बारे में। अब एक मंथ के बाद मैं एक और रिव्यू बनाऊंगा जिससे कि आपको ये समझ में आ पाए कि मतलब कैसा वर्क कर रहा है, एक महीने के बाद मुझे क्या डिफिकल्टीज आई, ये सारी चीज़ें मैं आपको आने वाले टाइम में इन्फॉर्म करूंगा और बताऊंगा।
और last but not the least, हम अब जो है स्पीड को भी थोड़ा टेस्ट कर लेते हैं। तो स्पीड कैसा मिल रहा है हमें थर्टी एम बी पी एस के साथ, कितना जो है हाईएस्ट जा रहा है। और इस वाईफाई से जो है आप 22 डिवाइस को कनेक्ट कर सकते हो, ठीक है, 22 डिवाइस आप कनेक्ट कर सकते हो एक साथ। स्पीड उसमें थोड़ा सा फ्लैक्चुएटेड दिखेगी, हालांकि अब 5 से 6 डिवाइस मैं यूज़ कर रहा हूँ, उसमें कोई स्पीड फ्लैक्चुएशन मुझे ज़्यादातर देखने को नहीं मिला अभी तक। चलिए यहाँ पे हमारा रिजल्ट आ चुका है, 29.09 का जो है हमें जो है डाउनलोडिंग स्पीड मिल रहा है। अपलोडिंग स्पीड भी इसी के आसपास आपको देखने को मिलेंगे। पिंग जो है आपको 45 का दिख रहा है। तो ये जो है आपका पूरा स्पीड टेस्टिंग भी रहा और अब आप जो है डिसाइड कर सकते हो कि आप इसके साथ जाना चाहते हो नहीं जाना चाहते हो। स्टिल मैं ये रिकमेंड करूंगा कि अगर आपके पास नियरेस्ट नियरेस्ट में जो है जियो का फाइबर आ रहा है, ऑप्टिक वायर आ रहा है, तो आप वहाँ से कनेक्शन ले लो। ये मतलब थोड़ा सा उसमें उससे कॉस्टली पड़ जाता है ये, बट फिर भी देख लो, ऑन एन एवरेज कंपेरिजन करके देख लो कि कौन सा बेटर है आपके लिए।
तो ये सारे इन्फॉर्मेशन जो कि आपको काफ़ी हेल्प कर रहे होंगे डिसीजन लेने में, क्योंकि डिसीजन मेकिंग ही आपका सबसे बड़ा पार्ट है। लेकिन अगर आपके एरिया में jio fiber है तो आप jio fiber के साथ जाओ, मैं यही बोलूँगा, वो थोड़ा आपको सस्ता सुविस्ता भी पड़ेगा। और नहीं है अगर तो आप एयर फाइबर लगवा सकते हो। साथ में जो लोकल एरियाज गांव में रह रहे हैं, विलेज एरियाज में रह रहे हैं, वो लोग बुक कर रहे हैं तो बोल रहे हैं कि पंद्रह दिन हो चुका है अभी तक टेक्नीशियन नहीं आया। आएंगे आपके यहाँ टेक्नीशियन, लेकिन लेट से आएंगे, क्योंकि दूरी जैसे बढ़ती है, शहर से गांव की ओर जैसे पहुंचता है ये सारा सर्विस, तो टाइम लगता है उसमें। तो इंस्टॉलेशन के लिए हो सकता है पर्टिकुलर कोई डेट आपको मिल तो जाए, लेकिन उस दिन नहीं विजिट करे इंजीनियर, एक दो दिन बाद विजिट करेंगे। तो आप एक बार दो बार फ़ोन करो और उनको जो है बुला लो, फिर वो आपका लगा देंगे, नियरेस्ट टावर से कनेक्ट कर देंगे। तो ये गांव के तरफ ज़्यादा तेज़ी से बढ़ रहा है। हालांकि पहले भी ये वाला जो एयर फाइबर अभी आया है नया कॉन्सेप्ट जियो का, आ, पहले भी था, हुआ करता था, बड़ा महंगा रिचार्ज हुआ करता था। हम लोग बचपन में सुनते थे कि भैया जो है हमारे तीन हज़ार चार हज़ार का मंथली रिचार्ज पे कर रहे थे। लेकिन अभी जियो ने जो है इसको काफ़ी किफ़ायती दामों में लेकर के जो है आ गई है, और आप इसे जो ऑप्ट कर सकते हो, ये बेटर ऑप्शन आपके लिए हो सकते हैं। तो बस आज की वीडियो इतना ही। अगर आपको कोई कमेंट देना है इसके ऊपर या पूछना है तो आप पूछ सकते हैं। और ये जस्ट रिव्यू वीडियो थी, ठीक है। और इस इसको भी मैं जो है इसलिए बनाया क्योंकि लोग डिसीजन लेने में थोड़ा कंफ्यूज हो रहे थे, और मैंने कई सारी मैंने भी वीडियोस देखी तो कंफ्यूजन शायद इस वीडियो से दूर हो जाए। ये भी एक एडुकेट करने वाला ही वीडियो है। तो आप क्या ऑप्ट करोगे ये आपका लास्ट खुद का डिसीजन होगा, बट कमेंट में पूछ सकते हो। तो बस आज की वीडियो इतना ही, तब तक के लिए चलते हैं, धन्यवाद।